हमारे हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहते हैं और ऐसी मान्यता है कि इनकी उपासना करने से जीवन में आर्थिक मुश्किलें दूर हो जाती है और घर परिवार में खुशहाली आती है। और शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित है और इसीलिए इस दिन इनकी पूजा विशेष शुभ मानी जाती है। माँ लक्ष्मी को जब हम पूजा करते हैं, उनको प्रसाद अर्पित करते हैं और ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए कुछ खास प्रयोग तो किए ही जाने चाहिए, जिससे कि माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसती रहे। तो आज हम आपसे बताने वाले हैं कि शुक्रवार के दिन अपने पर्स में वो कौन सी ऐसी वस्तु रखें कि जीवन की मुश्किलें समाप्त हो जाए, धन की मुश्किलें दूर हो जाए। तो सबसे पहली वस्तु है, देखिए माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है तो हमेशा ही अपने पर्स को आप फ्रेश रखें, यानी दवाई के पर कोई भी रसीद, फटा हुआ कागज़ वगैरह मत रखिए। और एक माँ लक्ष्मी की तस्वीर छोटी सी अपने पर्स में ज़रूर रखिए, बैठी हुई लक्ष्मी जी, धन आएगा। दूसरा है पवित्र पेड़ का होता है पीपल और तुलसी हमारे धर्म में, तो दोनों में से एक कोई भी पेड़ का पत्ता एक लेकर आप माँ लक्ष्मी के चरणों का आशीर्वाद मांगकर आप उसको अपने पर्स में रखें। ऐसा करने से क्या होता है ना, धन की मुश्किलें समाप्त हो जाती है। अगर कोई विशेष मन्नत हो, विश हो, तो लाल रंग के कागज़ पर अपनी मनोकामना लिखकर उसको मोड़ कर अपने पर्स में रख लीजिए, तो जल्द ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। आप चाहें तो इसको आप अच्छे से लाल धागे से बांध के रख सकते हैं। चावल के कुछ दाने अगर माँ लक्ष्मी को अर्पित करके पर्स में रखें, याद रहे वो टूटा हुआ ना हो, धन की Barkat होगी। और इसके साथ ही आप चाहें तो धन कौड़ी, कौड़ी को हम धन कौड़ी कहते हैं क्योंकि यह धन की Barkat बढ़ाने वाला वस्तु है, तो इसको भी एक छोटा सा एक लेकर आप पर्स में रख सकते हैं, धन की कमी नहीं होती। गोमती चक्र भी माँ लक्ष्मी को अति प्रिय है। वैसे तो गोमती चक्र जिस भी व्यक्ति के घर में होता है धन का अभाव नहीं होता। वैसे तो बहुत सारे उपाय हैं, इसमें से हरी इलायची भी पर्स में रखा जाता है और इसके साथ ही रुद्राक्ष के दाने भी रखे जाते हैं पर्स में, लहसुन भी, लहसुन की कलियां भी रखी जाती है। आप इतनी सारी चीज़ें आपको नहीं रखनी, कोई भी एक वस्तु अपने मन से उठाकर आप शुक्रवार के दिन अपने पर्स में रखें। एक शीशे का टुकड़ा, अगर शीशा जो टूटा हुआ शीशा है ना, बुराई से लड़ने का प्रतीक है, तो आप एक पर्स में एक शीशा का टुकड़ा छोटा सा आप रख लें, किसी चीज़ में मोड़ कर, धन का अभाव नहीं होगा, आर्थिक तंगी से आप मुक्त रहेंगे। और थोड़ा सा पैसा ऐसा रखिएगा जो आपको घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद के स्वरूप मिला है। जैसे आप अपने पिता आपके कुछ देते हैं, माँ देती है कुछ, आपके भाई बहन कुछ देते हैं, बड़े जो हैं आपसे वो गिफ्ट में आपको जो भी दिए उसको अपने पर्स में ज़रूर रखें, खर्च ना करें। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।